नमस्कार दोस्तों, आज हम जिस घटना के बारे में बात करने वाले हैं, इस हत्याकांड ने मध्य प्रदेश में सनसनी मचाकर रख दी थी। यह इतना खौफनाक था कि आपकी रूहें कांप जाएँगी। तो चलिए शुरू करते हैं। कहानी की शुरुआत होती है मध्य प्रदेश के होशंगाबाद ज़िले के पास एक सोहागपुर नाम की जगह थी। यह सैर सपाटे के लिए बहुत मशहूर थी और धड़ल्ले से यहाँ पर होटल, रिजॉर्ट खुलते जा रहे थे। अब दिल्ली की रहने वाली अड़तीस साल की लीना शर्मा का अक्सर सोहागपुर आना जाना होता था, क्योंकि यहाँ उसकी 35 एकड़ पुश्तैनी ज़मीन थी जो उसके नाना और मौसी ने उसके नाम की थी। लीना शर्मा की ज़मीन की कीमत करोड़ों रुपए में थी, जिसमें से 10 एकड़ ज़मीन उसके मामा ने हथियार रखी थी। 21 अप्रैल 2016 को लीना शर्मा खासतौर पर अपनी ज़मीन को नापने के लिए भोपाल से होते हुए सोहागपुर आई थी। 23 अप्रैल 2016 को पटवारी और आरआई ने लीना शर्मा के हिस्से की ज़मीन को नाप कर उसे मालिकाना हक सौंप दिया। तभी लीना ने उस ज़मीन पर फेंसिंग लगवाने का सोचा और काम शुरू करा दिया। दरअसल लीना शर्मा दो करोड़ रुपए में इस ज़मीन का सौदा कर चुकी थी और वह दिल्ली में ही इस ज़मीन को बेचकर एक जायदाद खरीदने का मन बना चुकी थी। उनतीस अप्रैल 2016 को फेंसिंग लगाने के दौरान प्रदीप शर्मा अपने दो नौकरों राजेंद्र कुमरे और गोरे लाल के साथ आया और ज़मीन को लेकर लीना से लड़ने लगा। प्रदीप शर्मा एक ताकतवर इंसान था और एक पॉलिटिकल पार्टी का अध्यक्ष भी था। झगड़ा इतना बड़ा कि प्रदीप शर्मा और उसके नौकरों ने मिलकर सोची समझी साजिश के तहत की गई थी, इसलिए इन तीनों ने पहले तो लीना शर्मा को बेरहमी से लाठियों और पत्थरों से मारा और गुनाह छिपाने के लिए उसकी लाश को ट्रैक्टर ट्रॉली में जाकर रंगपुर के जंगलों में गाड़ दिया। लाश जल्दी सल गड़ जाए, इसलिए इन दरिंदों ने उस पर नमक और यूरिया भी मिला दिया था। हत्या करने के बाद प्रदीप शर्मा अपनी सामान्य ज़िंदगी में लौट गया और वह कस्बे में घूमने लगा, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। ज़ाहिर है वह यह मानकर बैठा था कि लीना शर्मा की कत्ल की खबर किसी को नहीं लगेगी और जब वह लाश को सल कर जाएगी तब वह पुलिस में जाकर लीना शर्मा की गुमशुदगी की रिपोर्ट लिखा देगा। लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। लीना शर्मा की ज़िंदगी भी किसी अफसाने से कम नहीं थी। जब वह छोटी थी तभी उसके माँ बाप का देहांत हो चुका था। तब से लीना शर्मा और उसकी बड़ी बहन हेमा अपनी मौसी के साथ रहती थी। उसकी मौसी ने ही उनकी परवरिश की थी। मरने से पहले मौसी ने अपनी ज़मीन इन दोनों बहनों के नाम कर दी थी। बाद में लीना शर्मा अपनी बहन हेमा के साथ आकर भोपाल में रहने लगी।
लीना शर्मा खूबसूरत थी, होनहार थी, लिहाजा उसने फॉरेन ट्रेंड से ग्रेजुएशन की डिग्री की थी, इसलिए उसकी अमेरिकन एम्बेसी में जॉब भी लग गई थी। लेकिन उसकी शादीशुदा ज़िंदगी कुछ खास नहीं थी। उसने अपने पति से तलाक ले लिया था और वह जल्द ही इस दुखद अतीत को भुलाने के लिए दिल्ली में ही आकर बस गई और अपनी कंसल्टेंसी फर्म ओपन करी। अड़तीस साल की हुई तो लीना ने दोबारा शादी करने का फैसला किया, लेकिन वह पहले सोहागपुर की ज़मीन को बेचकर उससे झंझट ख़त्म करना चाहती थी। लीना शर्मा की हत्या एक राज ही बनकर रह जाती अगर उसके दोस्त उसे नहीं ढूंढते। जब लीना शर्मा अपने तयशुदा वक्त से वापस नहीं लौटी और उसका मोबाइल भी बंद रहने लगा तो उसकी सहेली जो भोपाल में रहती थी, रितु शुक्ला ने उसे गुमशुदगी की रिपोर्ट कंट्रोल रूम में दे दी। पुलिस ने मामले को गंभीरता से लेते हुए प्रदीप शर्मा से संपर्क किया तो वह घबरा गया और भांजी के गुम होने की रिपोर्ट सोहागपुर थाने में लिखाई, जबकि वह बहुत अच्छे से जानता था कि लीना शर्मा अब इस दुनिया में नहीं है। देर से रिपोर्ट लिखाए जाने से प्रदीप शर्मा पर शक का दायरा बढ़ गया और ज़मीन पर झगड़े की बात भी सामने आ गई तो वह पुलिस का यकीन में बदल गया। मामूली सी पूछताछ में प्रदीप शर्मा ने अपना जुर्म कबूल कर लिया, लेकिन शक अब यह भी था कि लीना शर्मा की बहन हेमा भी तो प्रदीप शर्मा के साथ मिली नहीं थी, क्या उसने ही तो मिलकर हत्या नहीं की थी? क्योंकि लीना शर्मा के गायब होने पर उसकी बहन खामोश रही थी। अब लीना शर्मा के दोस्त दिल्ली से भोपाल आकर पुलिस के आला अफसरों से मिले और सोहागपुर भी गए। हेमा के बारे में सोहागपुर के लोगों ने बताया कि वह बहुत झक्की औरत थी जो पागलों जैसी हरकतें करती थी। खुद हेमा के पति ने बताया कि वह एक मानसिक रोगी है। अब जबकि प्रदीप शर्मा अपना जुर्म कबूल कर चुका था तो कुछ सवाल भी गहरा रहे थे। लीना शर्मा का बलात्कार तो नहीं किया गया, क्योंकि जब उसकी लाश मिली तो वह नग्न अवस्था में थी, उस पर कोई वस्त्र आभूषण कुछ भी बरामद नहीं हुए थे। आरोपियों ने यह भी माना कि लीना शर्मा का मोबाइल उन्होंने एक चलती ट्रेन में फेंक दिया था। क्योंकि लाश अब पंद्रह दिन पुरानी हो चुकी थी तो बहुत सी बातें साफ नहीं हो पा रही थी। लीना शर्मा की पहचान के लिए भी डीएनए टेस्ट कराया गया। दूसरे सवाल का ताल्लुक पुश्तैनी जायदाद का लालच भी था कि इसी वजह से लीना शर्मा की हत्या तो नहीं की गई। प्रदीप शर्मा ने ज़मीन के लालच में अपनी ही भांजी का बेरहमी से कत्ल कर दिया। उसने एक बार भी नहीं सोचा कि उसका जीवन कितना दुख भरा रहा।
इस murder मिस्ट्री की कड़ियाँ जोड़ने और परिवार को न्याय मिलने में सात साल का लंबा समय लगा। 21 मार्च को सोहागपुर कोर्ट ने तीनों आरोपियों को आजीवन कारावास की सज़ा सुनाई।